पहले गाड़ी से तेजस्वी यादव उतरते हैं और उसके बाद उस गाड़ी से उतरते हैं जगदानंद सिंह। और जगदानंद सिंह जैसे ही आरजेडी कार्यालय के भीतर घुसते हैं, पहला लाइन बोलते हैं पुलिस वालों को कि किसी को भी अंदर मत आने देना, ये आप लोगों का काम है। और उसके बाद मीडिया वाले बाबूजी और जगदा बाबू बोल बोल कर चिल्लाते रह गए, लेकिन जगदानंद सिंह उनकी नहीं सुनते हैं और सीधा कार्यालय में जाकर बैठते हैं। और उसके बाद जगदानंद सिंह थोड़ी देर बाद बाहर निकलते हैं, पूरा आरजेडी कार्यालय घूम घूम कर देखते हैं कि वहां पर क्या दिक्कत है, सबको दिशा निर्देश देते हैं कि ये काम करवाइए, जल्द से जल्द करवाइए। और उसके बाद मीडिया वाले जब फिर आते हैं तब जगदा बाबू कहते हैं कि देखो मुझे अभी अपना काम करने दो, मैं बात करूंगा लेकिन अभी बात नहीं करूंगा। जगदानंद सिंह अंठावन दिन के बाद जब आरजेडी कार्यालय में घुसे तब शायद किसी ने नहीं सोचा होगा कि बिहार के माननीय उप मुख्यमंत्री जी अपने ही गाड़ी से जगदानंद सिंह को ले जाएंगे आरजेडी के कार्यालय, ताकि इस बात का संदेश जाए कि सब कुछ ठीक हो चुका है। और उसके बाद इस बात का भी संदेश जाए कि जगदानंद सिंह के पास पहले जितनी शक्तियां थी, पहले जितना उनका इज्जत था, अंठावन दिन दफ्तर ना आने के बाद भी जगदानंद सिंह का इज्जत कम नहीं हुआ है और वो जो चाहेंगे आरजेडी कार्यालय में वही होगा। जगदानंद सिंह नाराज हुए, नाराज ऐसा हुए कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में दिल्ली नहीं गए और उसके बाद कहा जाने लगा कि सब कुछ बदल जाएगा, लेकिन लालू यादव के दिमाग के आगे सब कुछ फेल है। लालू यादव बैठक करते हैं जगदानंद सिंह के साथ, तेजस्वी यादव पहुंचते हैं और उसके बाद सारी नाराजगी को दूर कर लिया जाता है। और कल जब आरजेडी के दफ्तर जगदा बाबू पहुंचे तब जगदा बाबू के आवाज से, उनके चाल चलन से यह लग रहा था कि जगदानंद सिंह पुराने अवतार में ही आरजेडी कार्यालय लौटे हैं, वो जैसे रहते थे वैसे ही रहेंगे। बहरहाल इस वीडियो में इसी बात पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो मां भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा प्रायोजित है। मां भवानी डेकोर टाइल्स, मार्बल और ग्रेनाइट बेचती है। अगर आपको भी अपने सपनों का घर बनवाना है तो आप मुजफ्फरपुर स्थित मां भवानी डेकोर से टाइल्स, मार्बल और ग्रेनाइट खरीद सकते हैं। अगर आपका घर वहां से दूर है तो ये लोग बेहद ही सस्ते दामों में आपको टाइल्स, मार्बल और ग्रेनाइट घर पर पहुंचाकर दे देंगे। अब लौटते हैं जगदा बाबू की कहानी पर। जगदानंद सिंह तेजस्वी यादव के साथ कल आरजेडी के दफ्तर पहुंचे और उसके बाद हड़कंप मच गया। पहला सवाल और पहला जवाब यही हुआ कि पुलिस वालों को जगदानंद सिंह ने निर्देश दिया कि आप किसी को भी अंदर मत आने दीजिएगा और ये आप लोगों का काम है। अपने ही अंदाज में जब जगदा बाबू ने पुलिस वालों को यह नसीहत दी तब सबको लग गया कि जगदा बाबू आए हैं तो अपने साथ वो शक्तियां भी लाए हैं जो प्रदेश अध्यक्ष के पास होती है। और ऐसा नहीं है कि अंठावन दिन आरजेडी के दफ्तर से दूर रहने वाले जगदानंद सिंह का पावर कम हो गया है।
जगदा बाबू उसके बाद बाहर निकलते हैं, पूरा आरजेडी कार्यालय घूमते हैं और जो जो चीज उनको जिस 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 चीज में उनको गड़बड़ी दिखती है उस उस चीज को सुधारने का निर्देश देते हैं, सबको बताते हैं कि जल्दी जल्दी ठीक करना है, लेकिन अफसोस कि मीडिया वालों से बात नहीं करते हैं। लालू प्रसाद यादव से उनकी मीटिंग हुई थी, उसके बाद जगदा बाबू मान गए और उसके बाद एक सवाल जो सबके मन में चल रहा था कि आखिर जगदा बाबू नाराज क्यों थे, जवाब निकलकर यह सामने आता है कि जगदा बाबू इसलिए नाराज नहीं थे कि उनके बेटे का इस्तीफा हो गया। जगदा बाबू ने तो अपने ही बेटे के खिलाफ प्रचार तक किया है, लेकिन जगदा बाबू इसलिए नाराज थे क्योंकि उनको लगता है कि नीतीश कुमार के सामने आरजेडी, लालू यादव और तेजस्वी यादव ने सरेंडर कर दिया है। उनको लगता है कि जिस पार्टी का सबसे ज्यादा विधायक है उस पार्टी की बात नहीं सुनी जा रही है। उनको लगता है कि जगदानंद, उनको लगता है कि लालू यादव और तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री की कुर्सी पाने के लिए इतने बेचैन हैं कि वो लोग नीतीश कुमार को कुछ भी प्रेशर नहीं डाल रहे हैं और नीतीश कुमार आज भी अपने ही अंदाज में सरकार चला रहे हैं। इन सब बातों पर लालू यादव ने और तेजस्वी यादव ने कहा है कि ये सब कुछ धीरे धीरे ठीक होगा, आप लौट आइए। और उसके बाद जगदानंद सिंह जब लौटते हैं तो उसी अंदाज में लौटकर आरजेडी कार्यालय में पहुंचते हैं और इस बात का संकेत देते हैं कि मैं वापस आ गया हूं और उतनी ही शक्तियों के साथ आया हूं जितनी शक्तियां मेरे पास पहले हुआ करती थी। बाकी अभी उन्होंने मीडिया से बात किया नहीं है, इसलिए कोई खबर है नहीं, लेकिन जब वो मीडिया से बातचीत करेंगे तब इस बात का और खुलासा होगा कि आखिर उनको कैसे मनाया गया, कौन-कौन सी बातों से उनको दिक्कत था और अब जब वो वापस आ गए हैं तो क्या फिर से पहले की तरह काम करने लगेंगे। इस पर कोई अपडेट आएगी तो आपको हम इतला करेंगे। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, बहुत बहुत धन्यवाद।